सास का घूंगट पार्ट फो अब तक हमने दीखा कि देविका के ससुराल के आदमी औरतों को घर के अंदर नहीं आने दे रहे हैं देविका उन्हें पुलिस में जाने की धमकी देती है जिससे पूरे गाउं में अफरा तफरी मत जाती है तबिगाउं का एक आदमी सर्पंज को बुला कर ले आता है सर्पंज उनकी घर की बाहर का नजारा देख कर कहते हैं जोगिंदर जी यह आपके घर की आउरतों ने कैसा हंगावा मचा रखा है आपका घर तो संसकारों की मिसाल था लेकिन यह मैं क्या देख रहा हूँ बाहर गई तो हम इने घर में नहीं आने देंगे अब यह देवी का हमें धमकी दे रही है कि पुलिस को बलाएगी क्यों? पुलिस? इस गाउं का बरसो पूराना इतियास रहा है इस गाउं में कभी पुलिस नहीं आई गाओं के सबी फैसले हमने मिल जुल कर किये हैं जो गिंदर, तुम्हारे घर का फैसला पंचायत करेगी सर्पंजी आपने ठीक कहा पंचायत दोनों तरफ की बाते सुने और जो भी फैसला पंचायत करेगी वो हमें मन्जूर होगा तो ठीक है, आज दुपैर को सभी गाउं की जो पाल पर इखटा होंगे और वहीं तुम्हारे घर का फैसला होगा सरपंच वहां से चला जाता है घर के आदमी घर के अंदर जाकर दर्वाजा बंद कर लेते हैं और घर की औरते वहीं घर के बाहर पेड़ के नीचे बैठ जाती है तब ही विमला कहती है देवी का बहू, तुम्हें भूख लगी होगी ना नहीं मा जी, मुझे भूख नहीं लगी, मैं ठीक हूँ बहू, तेरा बच्चा छोटा है अभी, तुझे भूखा नहीं रहना चाहिए वीना और सुजाता, जाओ पास में जो पंडी जी का बाग है न, वहां से कुछ फल तोड़ लाओ वीना और सुजाता पास के बगीचे से खूप सारे फल तोड़ कर ले आती है सभी औरते फल खाती है, तब ही देविका कहती है आप सब घर से बहार निकली, घूंगट उतार दिया, तो इन मर्दों की इज़्जट चलीगी लेकिन हम सब घर के बाहर भूखे प्यासे बैठे हैं, इस बात पर इन एहंकारे मर्दों को शर्म क्यों नहीं आ रही है हाँ देविका, तुम ठीक करी हो, अगर हम मर भी जाए ना, तब भी इन मर्दों के लिए इनके बनाये गए नियम कानों ही एहम रहेंगे, हम नहीं सुजदा भाबी, मुझे तो सबसे ज्यादा सचीन पर गुसा आ रहा है, उसने मुझसे लव मैरेज की थी, क्या-क्या वादे किये थे, कि मेरा साथ कभी नहीं छोड़ेगा, और आज उसने मेरा साथ छोड़ दिया, अपने बच्ची को एक बार भी नहीं देखा उसने दीवी का वो शुरू से ही न डर पोक रहा है, लेगिन इन सारी बातों को छोड़ो, मुझे तो इस बात की चिंता हो रही है, कि पंचायत में न जाने क्या फैसला होगा, पता नहीं वो इंसाफ करेंगे भी या नहीं बीना दीदी, आपको अभी भी पंचायत से इंसाफ मिलने की उमिद है, अगर इस गाउं की पंचायत में सच में इंसाफ करने की भाव ना होती, तो सर्पन जी अभी हमें घर के अंदर जाने देते, दिखा नहीं, कितना जहर उगल कर गए हैं हमारे खिलाफ, तो बहु, हमारे खिलाफ ही फैसला सुनाएगी, पहले तो हम अपनी सारी बाते रखेंगे, अगर ये लोग नहीं माने, तो आपको वही करना होगा जो मैं कहूंगी, लेकिन एक बात आप याद रखना, किसी भी सुरत में हम जुकेंगे नहीं, क्योंकि हम सही हैं, देवी का सभी औरतो कुछ समझा रही थी, तभी वहाँ एक गाउवाला आता है, आप सभी को पंचायत में बुलाया है, उस गाउवाली की बात सुनकर सभी औरतें पंचायत में पहुचती हैं, वो देखती हैं कि उस पंचायत में सारा गाउव एकटा हो गया है, बहुत सारी औरते लंबे लंब कर भूझगत हैं और नहीं किसी डॉक्टर से इलज करवाती है और हमारे मना करने के बाद वे इन सब ने घर से बाहर गदम रखा हम से उची आवाज में बात की लेजिकिन इन नोने हमारी बात नहीं सुनी आप ये सभी ओर्ठे हमारे घर में नहीं रह सकती अब औरते अपना पक्षे रखे हैं ये कानुन की किस किताब में लिखा है कि औरतों को घुंगट करना चाहिए और अगर मेरे ससुराल की औरते मुझे डॉक्टर के पास ना लेकर जाती तो ना मेरा बच्चा जिन्दा बच्चता और ना ही मैं लेकिन दाई अम्मा से हम इलाज दाई अम्मा को कुछ समझ में नहीं आ रहा था देविका का इलाज अम्मा के बस की बात नहीं तक काफी देर तक दोनों पक्षों में बहस चलते रही दोन reading दूसरे पर आरोप प्रत्यारों लगाते रहें लेकिन दोनों पक्षों की बात सुनने के के बाद पंचायत ने जो फैसला लिया उसके लिए तो देवी का पहले से ही तयार थी दोनों पक्षों की बाद सुनने के बाद पंचायत ने फैसला किया है कि सारी गलती महिलाओं की है अगर वो अपने अपने पतियों से माफी मांग लेती है और वादा करती है कि भविश्य म हमें पंचायत का फैसला मंजूर नहीं है हमने कोई गलती नहीं की जो हम माफ ही मांगी किस बात का वादा करें हम हमने देविका की जान बचाई है तो आप हमसे भविशे में किसी की जान ना बचाने का वादा ले रहें क्या अगर तुम्हें पंचाइक का फैसला मन्सूर नहीं है तो तुम सबको घर में नहीं पुरानी हवेली में रहना होगा जो अब खंडर बन चुकी है ये खंडर तुम्हारे घर के साम नहीं है सरपन जी आपका फैसला सही नहीं है एक बार और सोच लीजी इस फैसले के बारे में ओ शहर के छोरी, चार किताबे क्या पढ़ ली, हमें सही गलत का पाट पढ़ाएगी तुझे पता नहीं कि पंचायत का फैसला यहां सदियों से चलता आया है और लोग उसी को मानते आये हैं अच्छी तरह जानती हूँ सर पंची अगर मैं चाहूं तो आपकी इस फैसले को कोट की चौकर तक ले जा सकती हूँ पुलिस को बुलाकर अभी घर के अंदर जा सकती हूँ पंचायत और घर के आद्मियों के शिकायत पुलिस में कर सकती हूँ और अपने बच्चे को उसका हग दिलवा सकती हूँ लेकिन नहीं, मैं ऐसा नहीं करूँगी मैं उसी खंडर में रहूँगी और इस गाउं के आदमियों को दिखा दोंगी कि और खंडर को भी महल बना सकती है और वो भी बिना किसी आदमी की मदद के सारे गाउं की औरते देविका की बाते सुनकर हैरान हो जाती है उनका जीवन घुंगट और घर के चार दिवारी के बीच में ही था कोई औरत अपने हग के लिए पंचायद से भी टकरा सकती है ये बात उन्होंने पहली बार सुनी थी अब देविका घर की औरतों के साथ खंडर में चली जाती है माजी ये खंडर तो काफी पुराना है भाबी खंडर पुराने ही होते हैं मुझे तो डराऊना भी लग रहा है मैं डर की वज़े से कभी इस खंडर के आस पास भी नहीं आई लेकिन मुझे क्या पता था कि एक दिन इसी में रहना पड़ेगा ये तो टूटा पूटा भी बड़ा है माजी काम करते हैं ये खंडर तो काफी बड़ा है इसलिए एक हिस्से की साफ सफाई करके उसे ही रहने लायक बना देते हैं बाद में धीरे-धीरे पूरा खंडर ठीक कर लेंगे हाँ बहु तुम ठीक कर रही हो विमला भाबी और मैं इस खंडर के टूटे हुए हिस्सों पर मिट्टी और इंटे लगा देते हैं सुजात और विना तुम साफ सफाई कर लो सभी औरते मिलकर खंडर के एक हिस्से को सुधारना शुरू करतीती है और काफी देर तक महनत करने के बाद वो उस हिस्से को काफी हद तक अच्छा कर लेती है और इसी तरह रात हुजाती है, सभी औरते बैठकर बात करती है मा, हमने इस खंडर को घर तो बना दिया है, लेकिन ये घर चलेगा कैसी? हो मा जी, मैं भी यही सोच रही हूँ, और हम सब तो बड़े हैं गर्मी, सर्दी, भूब, कुछ भी आसानी से बरदार्श कर सकते हैं लेकिन देविका का बेटा बहुत छोटा है, उसे तो हमें अच्छी तरह से पालना होगा ना मैं भी यही सोच रही हूँ, कि आगे हमें क्या करना चाहिए? कमो, और मैं मिलकर मिट्टी का चुला और मिट्टी के बरतन बना देते हैं कुछ दिन के लिए खाने का इंतिजाम भी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर खेत और बाग बगेचे आसपास ही हैं, कहीं से कुछ भी ले सकते हैं पहले आप मुझी ये बताईए, कि आप सब लोगों को आता क्या है? मतलब कोई ऐसा काम जिसका आपको शौक हो, जो आपने बच्पन से किया हो बहुत तेरी दिमाग में चल क्या रहा है? माजी बहुत कुछ चल रहा है, बस अब हमारा सारा ध्यान इस बात पर होना चाहिए, कि हम अपने लिए अच्छे से अच्छा क्या काम कर सकते हैं आप सब हिम्मद से और समझदारी से काम लो, फिर देखना, हम इस खंडेर को भी महल बना देंगी, इसके लिए सबसे पहले हमें आत्मनिर्भर बनना होगा देवीका सबी को समझा रही थी, तभी उसका बेटा रोने लगा, उसने अपने बेटे को गोद में उठाया और उसे चुप कर आने लगी अब देवीका के सामने सबसे बड़ी चुनौती थी, कि वो किस तरह से ससुराल की औरतों को आत्मनिर्भर बनाए और किस तरह से अपना घर चलाए हमारे प्यारे दर्शकों, अब आप बताईए, देवीका और घर की सभी औरतों ने अपने पतियों से माफी ना मांग कर सही किया या गलत, क्या उनका खंडहर में रहने का फैसला सही था, अब देवीका को क्या कदम उठाना चाहिए, हमें कमेंट में जरूर बताना, हमारी क नहारी को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना